एक ऐसी बहुत ही पावरफुल चीज़ जिसने मुझे हेल्प किया अपनी लाइफ में अपने बहुत सारे ड्रीम्स को मैनिफेस्ट करने के लिए, अपनी बहुत सारी इच्छाओं को पूरा करने के लिए, आज आपके साथ शेयर करती हूँ। अगर आपने इसको अपनी लाइफ का पार्ट बना लिया, कैसे आप अपनी लाइफ को मैजिकल बना देंगे। लेकिन इससे पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि इसमें आपको समझाया जाता है कि कैसे Law of Attraction को यूज़ करके, पावर ऑफ सबकॉन्शियस माइंड को यूज़ करके आप अपनी लाइफ को मैजिकल बना सकते हैं। आप अपनी सारी इच्छाएं पूरी कर सकते हैं, आप कैसे अपने करियर में ग्रोथ पा सकते हैं, कैसे ब्यूटीफुल रिलेशनशिप्स अपनी लाइफ में अट्रैक्ट कर सकते हैं, अपनी dream car, dream house, dream life को आप कैसे जी सकते हैं। तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और ज़रूर ये मैसेज स्प्रेड करें ताकि बहुत सारे लोग अपनी ड्रीम लाइफ जी सकें। बहुत फेमस आर्टिस्ट थे फ्रांस में, उनकी पेंटिंग का एग्जीबिशन था। बहुत सारे लोग आए, उनकी पेंटिंग में उन्होंने देखी और उन सब लोगों में एक चीज़ बहुत कॉमन आई। जब वो उस एग्जीबिशन में आए, उनका सबका ध्यान जो था, उन सबने नोटिस किया कि इस आर्टिस्ट ने एक कॉर्नर में एक फ्रेम रखा है पेंटिंग का और उसमें उसने सिर्फ एक ब्लैक कलर का उस कैनवस को पूरा ब्लैक पेंट किया है, सिर्फ ब्लैक। वो सब लोग जो आए वो उस आर्टिस्ट के पास बार-बार गए, जितने लोग आए, कि आपने वो कॉर्नर में वो ब्लैक पेंटिंग क्यों रखी है, उसका क्या मतलब है, ना कलर्स है ना कुछ है, पूरे सिर्फ एक फ्रेम है, कैनवस है, आपने उसे पूरा ब्लैक कर दिया, इसका मतलब क्या है, क्यों आपने बनाया ये चीज़। शाम को जब उस आर्टिस्ट का, उसने जो अपने शाम को एक पार्टी रखी थी, लोगों को सबको एड्रेस किया जो दिन भर वहाँ पे आए थे, और लोगों ने जब से सेम चीज़ पूछी कि सर आपने ये क्यों किया, वो आपने कॉर्नर में एक ब्लैक सी सिर्फ प्लेन पेंटिंग क्या बनाई है, who will buy that, what does it really mean. उस आर्टिस्ट ने कहा कि मैंने इतने सुंदर कलर्स के साथ सौ इतनी सुंदर पेंटिंग्स बनाई है जो इस पूरे हॉल में थी, किसी ने आके मुझे नहीं बोला कि वाह ये पेंटिंग्स कितनी अच्छी है, किसी ने ये नहीं बोला कि इसके कलर्स कितने अच्छे हैं, इसमें कितना प्यारा ग्रीन कलर यूज़ किया है, इसमें कितना प्यारा, प्यारा पिंक कलर यूज़ किया है। सबका ध्यान ये पेंटिंग्स छोड़ के उस काली चीज़ पे था जो एक साइड में पड़ी थी, चीज़ शायद अच्छी नहीं थी। हमारे लाइफ में भी यही होता है, जो चीज़ हमारी लाइफ में सही नहीं चल रही होती, हमारा पूरा ध्यान सिर्फ उसी पे होता है, भले ही वो छोटी हो, पूरा फोकस हमारा वही चीज़ ले जाती है। हजार चीज़ हमारी लाइफ में अच्छी चल रही होती है, हमारा उसमें फोकस नहीं होता। यू नो, आपने खुद ही नोटिस किया होगा कि आप कभी सो के उठे और आपको कोई कैच है बैक पे या आपको माइग्रेन है, एंड आपका इंस्टेंट आता है, हे भगवान यार माइग्रेन हो गया, ये दर्द ने तो मेरी जान ही ले ली, आज मेरी इतनी इंपॉर्टेंट मीटिंग थी, या ये दर्द तो मेरे को एकदम मेरी जान ले लेगा। And you start cribbing and you start blaming God and you start, आपका पूरा दिन जो है ना वो कितना बेकार सा जाता है। या हमने अपने आसपास देखा होगा कि आपके आसपास कोई ओल्ड लोग हैं, बुजुर्ग लोग हैं जिनको नी की तकलीफ है या बैक की तकलीफ है, एंड then you से कि जब भी उठते बैठते बोलते हैं, हे भगवान यार बड़ा कष्ट दिया तूने, बड़ा दुख दिया, बड़ा दर्द दे दिया मुझे। कभी ऐसा हुआ है कि आप सो के उठे और आपने कहा वाओ आज तो मुझे माइग्रेन नहीं है, वाओ मेरा हार्ट इतना कॉम्प्लेक्स सिस्टम कितना अच्छा चल रहा है, वाओ मेरे लिवर मेरे लंग्स कितना अच्छा चल रहा है, God thank you so much. बहुत सारे लोग ये देख के भी उनको फनी लग रहा होगा कि हे भगवान ऐसा कौन बोलता है, who says thank you for everything going right. यही तो है हमारे लाइफ का मंत्र जो हमें चेंज करना है, यही है वो सीक्रेट। हमारा पूरा फोकस उस पर है जो चीज़ें सही नहीं चल रही हैं, हमें शिफ्ट करके फोकस लाना है उन सारी तमाम चीज़ों पे जो सही चल रही है। बिकॉज अगर भी अभी भी आकर बैठेंगे ना, आपको रियलाइज़ होगा 90% आपकी लाइफ में चीज़ें सही चल रही हैं, पर हमारा ध्यान उस पे नहीं है। जो एक काला फ्रेम रखा हुआ है उस हॉल में, इतनी सुंदर कलरफुल पेंटिंग्स है हमारी लाइफ में, हमारा ध्यान उस पर नहीं है। इसी चीज़ के लिए मैं एक बहुत पावरफुल टेक्निक लाई हूँ जिसको मैं बोलती हूँ gratitude jar या gratitude बॉक्स। आप अपनी लाइफ में जो चीज़ें हैं, जब हम उनके लिए थैंक यू बोलते हैं, हमारे ना वाइब्रेशंस हाई होते हैं। हम सबको पता है Law of Attraction में हम जो चाहें हमारी लाइफ में, हम जो चाहते हैं वो अच्छी रिलेशनशिप हो, वो हमारी लाइफ में बहुत सारा पैसा हो, हम एक कॉन्फिडेंट लाइफ चाहते हैं, हम एक लग्जरियस लाइफ चाहते हैं, हम एक ड्रीम हाउस चाहते हैं, हम एक बेबी को कंसीव करना चाहते हैं, हम, हम जो कुछ भी चाहते हैं वो सब चीज़ एक हाई फ्रीक्वेंसी में वाइब्रेट कर रहा है, पर हम इस लो फ्रीक्वेंसी में वाइब्रेट कर रहे हैं। Law of Attraction पूरा प्रोसेस है अपनी फ्रीक्वेंसी बढ़ाने का, ताकि धीरे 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 हम फ्रीक्वेंसी बढ़ाएं और हम अपने उस ड्रीम की फ्रीक्वेंसी में मैच कर जाएं, ताकि through law of quantum physics वो चीज़ हमें मिल जाए। लेकिन हम लाइफ में क्या करते हैं, हम सिर्फ जो चीज़ें नहीं हैं उनके लिए ब्लेम करते हैं, हम कंप्लेन करते हैं, हम क्रिप करते हैं, हम इम्पेशेंट हो जाते हैं, हम कंपेयर करते हैं कि उसके पास ये है मेरे पास ये नहीं है, और हम क्या कर रहे हैं, अपने वाइब्रेशंस को और लो लो कर रहे हैं। हम जितना ब्लेम कर रहे हैं, हम जितना कंप्लेन कर रहे हैं, हम जितना दूसरे से कंपेयर कर रहे हैं, अपने वाइब्रेशंस लो कर रहे हैं, हम उतना उस ड्रीम से दूर जाते जा रहे हैं। हमें क्या करना है, जब हम अपनी लाइफ में थैंकफुल होते हैं, आप ये बॉक्स बनाएं या एक सा जार बना लें जैसा मैं करती हूँ, और इसमें आप रोज़ छोटी-छोटी चीज़ें, रोज़ या हफ्ते भर की छोटी-छोटी चीज़ें जो आपकी लाइफ में सही चल रही है, शायद आपको कहीं पे कोई गिफ्ट कूपन मिल गया, शायद आपको जो है बॉस ने किसी चीज़ के लिए आपको अप्रिशिएट कर दिया, शायद आपका कोई बहुत फन टाइम आपने अपने फ्रेंड्स के साथ स्पेंड किया, एक आपकी ब्यूटीफुल आपने अपनी इवनिंग स्पेंड करी।
उन छोटी छोटी चीज़ों के लिए आप जब उनको नोट करके लिखें एक छोटे से पेपर में और इन बॉक्स में या फिर ऐसे जार में डालें और आप मंथ के एंड में इस बॉक्स को खोलें और देखें कि वो क्या छोटी छोटी चीज़ें थी, उन चिट को रीड करें। आपको बहुत हैप्पी फील होगा। आप रियलाइज़ करेंगे कि आपकी लाइफ में 90% चीज़ें अच्छी चल रही हैं। आपके वाइब्रेशंस हाई करेगा ये प्रोसेस, ये टेक्निक। Law of Attraction में ये बोलते हैं कि हम जो सिग्नल यूनिवर्स को भेजते हैं वही 10 टाइम्स मैग्नीफाई होकर यूनिवर्स से वापस आता है। अगर हम यूनिवर्स को कंप्लेन का सिग्नल भेजेंगे, अगर हम चीज़ों को देख के बार-बार कंप्लेन करेंगे, इम्पेशेंट होंगे, ब्लेम करेंगे, तो हमें यूनिवर्स और ऐसे मौके में देगी कंप्लेन करने के लिए, ब्लेम करने के लिए, रोने के लिए। पर उल्टा अगर हम अपनी ब्लेसिंग्स को काउंट करना शुरू कर देंगे इस मैजिकल टेक्निक से और थैंक यू बोलना शुरू कर देंगे, वो सारी चीज़ें जो सही चल रही हैं, हम वो एग्जीबिशन हॉल में सारी कलरफुल पेंटिंग्स के कलर्स को नोटिस करना अगर शुरू कर देंगे, यूनिवर्स हमें और ज़्यादा मौके देगा थैंक यू होने के। हम और ज़्यादा हर एक gratitude, हर एक थैंक यू के साथ इस बॉक्स पे और इस जार में हर एक जो हम चिट डाल रहे हैं, हर एक चिट के साथ हम अपने गोल के और पास और पास और पास पहुंच जाएंगे और एक दिन हमारी वाइब्रेशंस इतनी हाई हो जाएगी कि वो ड्रीम हमारी लाइफ में खुद चला आएगा। इसको बस अब आपको अपनी लाइफ का पार्ट बनाना है और अपनी लाइफ को बहुत मैजिकल बनाना है। प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखें कि आपने ये प्रैक्टिस स्टार्ट करी, आपको कैसा फील हो रहा है, आपने क्या-क्या मैनिफेस्ट कर दिया है। प्लीज़ ये, ये वाला वीडियो, ये चैनल और ज़्यादा लोगों को आप स्प्रेड करें ताकि हम ये एक हैप्पीनेस स्प्रेड कर सकें, ताकि बहुत सारे लोग अपनी ड्रीम लाइफ जी पाए, अपनी सारी इच्छाओं को पूरा कर पाए। Because it's a right to live an extraordinary life and it is possible. We meet soon. This is Priyanka Abhijit signing off. Take very good care of yourself. Tata, bye-bye.